हिंदी की तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियोज़ की जानकारी भी आपको मिलती रहे, इसके लिए घंटी भी दबाएं।
चाहतों में भी अजीब बात होती है, पता ही नहीं चलता कब दिन होता है कब रात होती है। अरे रुको, चाहत प्रियतमा से ही नहीं, अपनी मंजिल से, अपने लक्ष्य से भी हो सकती है। अगर उससे भी आपको मोहब्बत चाहत हो जाए तो पता ही नहीं चलता कब दिन होती है कब रात होती है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। आलोक की आज टेस्ट सीरीज शुरू करेंगे और भाग छत्तीस अपरा पूर्ण हो गई। आज से हम शुरू करेंगे आलोक। मैं हूं आपका दोस्त आदि गणेश। निवेदन करता हूं कि जब भी वीडियो देखें पहले शेयर कर दिया करें, फिर लाइक और कमेंट किया करें ताकि आपकी प्रतिक्रिया हम तक पहुंचती रहे। आलोक का जो प्रथम अध्याय है स्वातंत्र्य उपासक महाराणा प्रताप जो संकलित है, वहाँ से प्रश्नों का संकलन किया है। यह प्रश्न इतिहास की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है फर्स्ट पेपर के लिए। तो देखते हैं प्रश्नों को। पहला प्रश्न, आराम से ध्यान से सुनिएगा, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। धरती तथा धर्म के रक्षार्थ सूरवीर शस्त्रों के तीक्ष्ण धार से कटते काटते हुए रक्त से जो स्नान करते थे उसे राजस्थानी साहित्य में क्या कहा जाता है? धारा स्नान। दूसरा है, राजस्थान का वह कौन सा क्षेत्र है जो अपनी वीरता, धीरता, मातृभूमि प्रेम, शरणागत वत्सल अडिगता में किसी का सानी नहीं है? तो मेवाड़ क्षेत्र। तीसरा है, कुंवर विक्रमादित्य की हत्या किसने की थी? दासी पुत्र बनवीर ने की थी। उदय सिंह को बचाने के लिए किसने पलंग पर अपने पंद्रह वर्षीय पुत्र चंदन को सुला दिया था? पन्नादाय ने। महाराणा सांगा का सबसे छोटा पुत्र कौन था? उदय सिंह। और ज्येष्ठ पुत्र की आ जाए बात तो वहाँ पर भोजराज होगा। उदय सिंह का विवाह किसके साथ हुआ था? पाली के अखेराज सोनगरा की पुत्री जयवंती देवी के साथ। महाराणा प्रताप का जन्म कब और कहाँ हुआ? तो 9 मई 1540 को कुंभलगढ़ में हुआ था। भील जाति के बालकों में महाराणा प्रताप किस नाम से प्रसिद्ध थे? कीका नाम से प्रसिद्ध थे। प्रताप की शस्त्र शिक्षा किसकी देखरेख में प्रारंभ हुई थी? तो कृष्णदास रावत की देखरेख में। निहत्थे शत्रु पर वार न करने की सलाह देकर दो तलवारें रखने का आग्रह प्रताप से किसने कहा था? माता जयवंती देवी ने।
महाराणा प्रताप का विवाह किसके साथ हुआ था? तो मामरक पंवार की पुत्री अजबदे के साथ महाराणा प्रताप का विवाह हुआ था। वहीं महाराणा प्रताप अपनी माँ के साथ चित्तौड़ कब आए थे? पंद्रह सौ बावन ईस्वी में। कब आए? पंद्रह सौ बावन में। अगला है कि महाराणा प्रताप ने बांगड़ के सांवलदास व उनके भाई करम सिंह चौहान को किस नदी के किनारे परास्त किया था? तो सोम नदी के किनारे परास्त किया था बांगड़ के सांवलदास और उनके भाई करम सिंह चौहान को। महाराणा प्रताप ने युद्ध संबंधी विशेष ज्ञान किससे प्राप्त किया था? जयमल राठौड़ से युद्ध संबंधी विशेष ज्ञान प्राप्त किया था। प्रताप के पुत्र अमर सिंह का जन्म कब हुआ था? 16 मार्च पंद्रह सौ उनसठ को। महाराणा प्रताप अपने किन विश्वस्त मित्रों के साथ विजय स्तंभ की तलहटी में मेवाड़ की सुरक्षा हेतु योजना बनाया करते थे? तो इनके विश्वस्त जो मित्र थे उनमें थे भामाशाह, ताराचंद, झाला मानसिंह। इनके साथ में मेवाड़ की सुरक्षा को लेकर योजनाएं बनाया करते थे। अकबर ने चित्तौड़ पर आक्रमण कब किया? अक्टूबर पंद्रह सौ सड़सठ अक्टूबर पंद्रह सौ सड़सठ ईस्वी में। अकबर ने किसे भेजकर जयमल को खरीदने का प्रयास किया था? तो टोडरमल को भेजकर अकबर ने जयमल को खरीदने का प्रयास किया था। अकबर ने चित्तौड़ को कितने समय तक घेरा रखा था? तो छः महीने तक अकबर ने चित्तौड़ को घेरे रखा। अगला है, महारानी फूलकंवर के नेतृत्व में सात हजार क्षत्राणियों ने जौहर कब किया था? 25 फरवरी पंद्रह सौ अड़सठ ईस्वी को। भटियानी रानी के पुत्र जगमाल को किसने उत्तराधिकारी घोषित कर दिया था? तो महाराणा उदय सिंह ने जो भटियानी रानी का पुत्र था जगमाल, उसको उत्तराधिकारी घोषित कर दिया था अपना। किस वीर योद्धा का सिर कट जाने के बाद भी वह युद्ध लड़ता रहा था? तो कल्ला राठौड़ का सिर कट गया था, फिर भी वो युद्ध जो लड़ता रहा। अकबर से पराजय के बाद महाराणा उदय सिंह ने अपनी राजधानी किस क्षेत्र को बनाया था? गोकुंदा को। और महाराणा उदय सिंह का बीमारी के कारण पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी को स्वर्गवास हो गया, मृत्यु हो गई। उस दिन कौन सा त्यौहार मनाया जा रहा था? तो उस दिन होली पर्व मनाया जा रहा था। अकबर ने महाराणा प्रताप से संधि करने हेतु किन किन को भेजा? क्रम पूछ लिया जाता है कई बार, तो ध्यान रखें। नवंबर पंद्रह सौ बहत्तर में जलाल खां को, जून पंद्रह सौ तिहत्तर में आमेर के कुंवर मान सिंह को, सितंबर पंद्रह सौ तिहत्तर में आमेर के राजा भगवंत दास को और दिसंबर पंद्रह सौ तिहत्तर में टोडरमल को। यानी कि जलाल खां, मान सिंह, भगवंत दास और टोडरमल। जमा भट्टो, जैसे जलाल खां, माँ से मान सिंह और भय से भगवंत दास और टो से टोडरमल, इस तरीके से याद रख सकते हो इसे आप।
अगला है कि ऐसा कहा जाता है कि बप्पा रावल ने गजनी में गौर प्रदेश की जो राजकुमारी थी उनसे विवाह किया और इनसे उन्हें 140 संतानें प्राप्त हुई थी। तो वो क्या कहलाई या क्या कहलाए वो? तो नौसेरा पठान। उदय सिंह का दाह संस्कार कर शमशान से लौटते समय किस स्थान पर प्रताप का राजतिलक किया गया था? तो महादेव जी की बावड़ी नामक स्थान पर प्रताप का राजतिलक किया गया। प्रताप की सेना में कितने बिरादरी के लोग थे? छत्तीस बिरादरी के। ऐसा कहा जाता है कि प्रताप की सेना के अंदर छत्तीस बिरादरी के लोग थे। हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ? 18 जून पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी। ध्यान रखना, कहीं जगह 18 जून नहीं आए तो 21 जून भी मिल सकता है। प्रताप की सेना के भयंकर हमले से घबराकर जब मुगल सेना आठ दस कोस पीछे भाग गई तब किस सेना प्रमुख ने उन्हें रोका था? मियतर खान ने रोका था कि अकबर आ रहा है और सेनाएं और सेना को लेकर, तब वो रुके थे। प्रताप के भाले का वजन बताया जाता है सवा मण। पाठ में भूखे व्याघ्र की उपमा से किसे नवाजा गया है? तो इस अध्याय के अंदर भूखे जो भूखा व्याघ्र है वो तलवार को बताया गया, तलवार को उपमा दी गई है। महाराणा प्रताप ने तलवार के एक ही वार से जीरे बख्तर एवं घोड़े सहित किसके दो फाड़ कर दिए थे? बहलोल खां को दो हिस्सों में बांट दिया था। युद्ध के बाद प्रताप गोकुंदा छोड़कर कहाँ चले गए थे? कोल्यारी। गोकुंदा छोड़कर युद्ध के बाद कहाँ चले गए थे? कोल्यारी चले गए थे प्रताप। हल्दी घाटी के युद्ध की असफलता से नाराज होकर अकबर ने किसकी ड्योढ़ी बंद कर दी थी? मान सिंह व आसफ खां की। प्रताप को परास्त करने के लिए अकबर स्वयं अजमेर से कब निकला था? तो 11 अक्टूबर 1576 को प्रताप को परास्त करने के लिए अकबर स्वयं अजमेर से निकला था। अकबर ने 1577 से पंद्रह के मध्य अपने किस सेनापति को कहा था कि प्रताप को जिंदा या मुर्दा पकड़कर लेके आओ? तो शाहबाज खां को कहा था, शाहबाज खां को भेजा था इसे। तो अब्दुल रहीम खान खाना की शेरपुर डेरे पर आक्रमण कर सारी सामग्री सहित उनकी बेगम आनी खान एवं पूरे परिवार को उठाकर अपने कब्जे में किसने कर लिया था? अमर सिंह ने कर लिया था। अमर सिंह ने जब कब्जे में कर प्रताप के सामने वो आया तो प्रताप ने कहा कि पराई स्त्री के पराई स्त्री हमारे लिए माँ के समान है, तुमने गलती की है, अब तुम ही इन्हें सह समान लौटा कर आओ। ये कथन किसका? प्रताप का। तो इस तरीके से कथन के रूप में पूछा जा सकता है।
महाराणा प्रताप के अभिन्न मित्र भामाशाह और उनके भाई ताराचंद मालवा क्षेत्र को लूटकर तथा पूर्वजों का जो संचित धन था उसको लेकर सितंबर 1578 में महाराणा प्रताप के समक्ष किस दुर्ग में उपस्थित हुए थे? वो आवरगढ़ के दुर्ग में मिले थे, उपस्थित हुए थे। अकबर के चाचा सुल्तान खां कहाँ के थानेदार थे? दिवेर के। घायल सुल्तान खां द्वारा पानी मांगने पर किसने सैनिक सम्मान से, यहाँ मिसटाइप हो गया, किसने सैनिक सम्मान से स्वर्ण कलश में जल मंगवाकर उसे पिलाया था? महाराणा प्रताप ने। महाराणा प्रताप ने चावंड को अपनी राजधानी कब बनाया था? पंद्रह सौ पिचासी ईस्वी के अंदर। आगे बात करें कि प्रताप की मृत्यु कब हुई, तो 19 जनवरी पंद्रह सौ सत्तानवे को प्रताप की मृत्यु हुई थी। और आज की सीरीज का आखिरी प्रश्न है, प्रताप का दाह संस्कार किस स्थान पर किया गया था? तो बारडोली के तालाब पर प्रताप का दाह संस्कार किया था। तो शुक्रिया दोस्तों, ये थे कुछ विशेष प्रश्न। अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें।